हेलो फ्रेंड्स, मेरे channel home made by home maker में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे Hyderabady soya biryani, जो खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। आइए चलते हैं हैदराबाद की सैर करने।
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
2 टुकड़ा दालचीनी, 3 बड़ी इलायची, 7 लौंग, 5 हरी छोटी इलायची, 10 काली मिर्च, 1 बड़ा तेज पत्ता। इन सबको महीन पीस के पाउडर बना लेंगे। 400 ग्राम बासमती चावल को हमने अच्छे से धो के इसे 20 मिनट तक पानी में भिगो के रखा है। 2 टुकड़ा दालचीनी, 3 बड़ी इलायची, 7 लौंग, 5 हरी छोटी इलायची, 10 काली मिर्च, 1 बड़ा तेज पत्ता। इसकी हम पोटली बना लेंगे। बड़े भगोने में पानी रखें, पानी खौलने लगे तो उसमें हम 1 चम्मच नमक डाल देंगे और अपने मसाले की पोटली डालेंगे। फिर इसमें हम अपने चावल को डाल देंगे। चावल को हम पकने तक उबालेंगे इस तरह से ढक के। 200 ग्राम सोयाबीन नट्स को हमने यहाँ पे उबाल लिया है हल्का सा। इसमें हम अपने सारे मसाले डाल लेंगे। गरम पाउडर 1 चम्मच, ये वही मसाला है जिसे हमने आपको खड़े मसाले दिखाए हैं, उसको पीस के हमने 1 बड़ा चम्मच मसाला तैयार किया है। 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच सब्जी मसाला, 1 चम्मच नमक, नमक आप अपने स्वाद अनुसार लें, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इसमें डालेंगे 2 कटोरी भर भर के दही और थोड़े से धनिया के पत्ते। इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हम थोड़ा सा फ्राइड अनियन डाल देंगे और थोड़े से गुलाब की पंखुड़ियाँ। ये तो biryani की जान होती है।
वाह, चावल हमारे देखिए या खिल के बड़े बड़े हो गए हैं। अब इसका पानी हम निकाल देंगे। पोटली का काम यहाँ पे हो जाता है ख़त्म। इसको निकाल लेंगे। अब हम चावल को पानी से अलग कर लेंगे। गरम गरम चावल में 1 चम्मच देसी घी डाल देंगे। ऐसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और चावल को हम ढक देंगे। 2 बड़े चम्मच यहाँ पे हम घी डाल देंगे। 5 मिनट तक अपने मसाला लगे हुए सोयाबीन को अच्छे से पका लेंगे। हम अपने biryani की लेयरिंग करेंगे। पहले आधा सोयाबीन को इसमें हम डाल देंगे अच्छे से फैला के। अब उस पर हम अपने आधे चावल को अच्छे से फैला देंगे। आधी अनियन की लेयरिंग कर देंगे, थोड़े से धनिया पत्ती की, ऊपर से थोड़े से गुलाब की पत्तियों की। अब हम इसमें आधे सोयाबीन की लेयरिंग फिर से डाल देंगे। बचे हुए चावल को डाल देंगे पूरा। अब इस पर हम अपने प्याज के लच्छे फैला देंगे अच्छे से, थोड़े से धनिया के पत्ते, थोड़ी सी गुलाब की पत्ती। ढक्कन जितना बड़ा हमारा ढक्कन है उस हिसाब से हम प्लेट लेंगे और प्लेट के चारों तरफ से हम इस तरह से आटे लगा लेंगे। आटा को हम अच्छे से लगा देंगे ताकि जिससे हम इसका बर्तन का मुंह ढकें तो हमारा भाप ना निकले। अब हम अपने इस प्लेट को इस कुकर पे इस तरह से ढक देंगे, बिल्कुल इससे हमारा गैस नहीं निकलेगा। ऐसे हम अब 5 मिनट के लिए आंच पे चढ़ा देंगे। 5 मिनट तक इसी स्टेज पे हम इसको पका लेंगे। 5 मिनट में हम बंद कर देंगे गैस को। 5 मिनट हो गया है। जो हमने आटा लगाया था साइड साइड से दिख रहा है आटा हमारा एकदम कड़ा हो गया है, मानिए हमारा biryani एकदम दम भर लिया है। अब इसी स्टेज पे हम बंद कर देंगे। अब हम अपने biryani को धीरे से खोल लेंगे।
वाह, कितना प्यारा बनके तैयार हुआ है। साइड साइड से हम आटे को निकाल देंगे। हमारी biryani सर्व करने के लिए रेडी हो गई है। Hyderabady soya biryani बनके हमारी तैयार हो गई है। आप इसे ट्राई करें, हमें बताएं आपको ये कैसी लगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन हिट करें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Bye bye.